ओके हेलो फ्रेंड, कैसे हो आप सब? मैं हूं वीसी और आप देख रहे हैं born to invest YouTube channel. इस video में हम Fake Breakout के बारे में बात करने वाले हैं, कैसे हम अपनी trading में Fake Breakout से बचे, कैसे इसको Avoid करें। तो दोस्तों, अभी तक आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, क्योंकि हम ऐसे video हर रोज हर दिन लेते आते। और जो बाजू में घंटे वाला बटन है उसे जरूर दबा दीजिए, जिसको आपको हमारी नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाए। तो जो हमारा पहला पॉइंट है वो है don't chase parabolic move. अभी ये पैराबोलिक मूव क्या होता है, आपने देखा होगा बहुत चार्ट में ऐसा होता है कि एक सडनली आपको राइज मिल जाता है, ऐसा एक सडनली राइज मिल जाता है। तो ये जो सडनली राइज होता है उसमें आपको क्या है कि एंटर होने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि क्या होता है कि ये सडनली जो राइज होता है वो मूवमेंट के साथ आया है। चलो मान लेते हैं कि एक सडनली राइज मिला, अगर आप इसमें स्टॉप लॉस लगाना चाहोगे तो कहाँ लगाओगे, समझ गए? तो ये लास्ट लो के पास अगर स्टॉप लॉस लगाओगे, क्योंकि अगर मार्केट गिरता है तो वो सपोर्ट कहाँ लेगा, ये एक सडनली मूव है तो अगर मार्केट गिरेगा तो सपोर्ट कहाँ लेगा। सिंपल सी बात है, उसको सपोर्ट लेने के लिए क्या चाहिए, पिछला एक बेस चाहिए, तो वो बेस तो बहुत नीचे है। सो आपका क्या होगा, पहले तो स्टॉप लॉस बड़ा हो जाएगा, और दूसरी बात कि अगर ये फेल हो गया तो आपके क्या है कि जो लॉस होने के चांसेस वो ज़्यादा इंक्रीज हो जाते हैं। सो हो सके उतना जो पैराबोलिक मूव हो, जो मार्केट एक सडनली राइज पकड़ लेता है, तो उसमें आपको एंटर होने की ज़रूरत नहीं है। वेट कीजिए अगर उस स्टॉक में आपको एंट्री लेनी है, समझ गए। सो जो पैराबोलिक मूव होता है, जो एक सडनली राइज के साथ मूव होता है, उसको आपको एंट्री लेने की ज़रूरत नहीं है। क्यों? क्योंकि पहला बात कि उसमें सपोर्ट आपको बहुत नीचे देखने को मिलेगा, सो आपका स्टॉप लॉस भी बड़ा हो जाएगा। सो आपका रिस्क रिवॉर्ड रेशियो मान लेते कि एक इतना एक मूव मिल चुका, तो अगर आपका रिस्क रिवॉर्ड रेशियो के लिए आपको इतना और ऊपर क्या है कि टारगेट लगाने पड़ेंगे, तब आपका वन जम वन रिस्क रिवॉर्ड रेशियो होगा। ऑलरेडी इतना मूव दे चुका है तो उतना फिर से मूव देना थोड़ा हार्ड हो जाता है। सो बेटर यही रहेगा कि आप क्या है कि जो सडनली मूव होता है, जो एक पैराबोलिक मूव होता है, उसमें एंटर ना हो। तो जो हमारा पहला पॉइंट था वही था कि आपको पैराबोलिक मूव में एंटर नहीं होना है। अभी हम इसको एक बार चार्ट पे देख लेते हैं, सो और बेटर आपको आइडिया आए। तो अभी हम आ चुके हैं कोलगेट के चार्ट के ऊपर। तो आप देखिए वन वीक का चार्ट है, तो इसमें मैं क्या है कि एक बार ड्राइंग ओपन कर लेता हूँ, सो आपको आइडिया है। सो ये इसका क्या था, लास्ट रेजिस्टेंस था। ओके, सो मैं इसको मार्क कर देता हूँ। बाद में आप देखिए इसमें कि आपको एक कैंडल भी डाउन साइड नहीं मिले। देखो एक सडनली राइज हुआ ट्रेंड, समझ गए। सो आपको ये क्या है कि लग रहा है रेजिस्टेंस, तो देखो इधर एक Fake Breakout देखने को मिला है। जब आप इसको वन डे पे देखोगे तो वह शायद हो सकता है कि इधर आपको क्या है कि अप साइड एक अच्छी सी कैंडल दिख जाए और बाद में ये डाउन साइड आ जाए, तो वो भी हम देखेंगे। लेकिन आप देखो एक अच्छा सा अप ट्रेंड मिला, बाद में इधर एक Fake Breakout करके ये नीचे चला गया, समझ गए। सो ऐसे breakout से आपको बचना है। देखो कोई भी ट्रेंड वो क्या है कि कंटिन्यू अप नहीं रहता, वो बात याद रख लो, समझ गए। इसीलिए क्या है कि जो पैराबोलिक मूव होते हैं हो सके उतना Avoid करो।
क्योंकि वो आपको दूसरी बार चांस देगा। ऐसा नहीं है कि आपको दूसरी बार चांस नहीं देगा। सो बेटर यही रहेगा कि जो पैराबोलिक मूव है उसको हम हो सके उतना अवॉइड करें। अभी हम इसको क्या है कि वन डे पे देख लेते सो आपको आइडिया आए कि वहाँ क्या हुआ था एक्चुअली में। तो आप इसमें देखो एक सडनली अप ट्रेंड मिला है। मैं एक बार इसका जो पिछला था उसको मार्क कर लेता हूँ सो आपको आइडिया है। देखो इधर इसने एक अच्छी बॉडी कैंडल से इसका breakout कर गया, नेक्स्ट डे फिर से नीचे। सो, इसीलिए हम बोलते हैं कि जो पैराबोलिक मूव होता है उसमें आपको कभी भी एंटर नहीं होना चाहिए, क्योंकि उसमें पहली बात होगी आपका स्टॉप लॉस। स्टॉप लॉस हो सकता है बड़ा हो जाए, और दूसरी बात होती है कि इतना अगर अप जा चुका है तो वही ट्रेंड आगे इतना कंटिन्यू करना, क्योंकि वन जम वन आप मिनिमम लेके जाओगे कोई भी ट्रेड में, सो उतना फिर से आगे कंटिन्यू करना थोड़ा हार्ड हो जाता है कोई भी स्टॉक के लिए। सो इसीलिए हम क्या है कि पैराबोलिक जो मूव होता है उसको हो सके उतना अवॉइड करते हैं। अभी जो हमारा दूसरा पॉइंट है वो क्या है कि जो भी आप breakout यूज कर रहे हो वो तो क्या होना चाहिए, कंसोलिडेट जोन में होना चाहिए, या तो क्या होना चाहिए हायर लो बनाना चाहिए या लोअर हाई बना के वो breakout करना चाहिए। ये कंसोलिडेट जोन तो क्या है कि मोस्टली को समझ में आ गया होगा, मैं एक बार चार्ट पे भी बता दूंगा सो आपको आइडिया आएगा। लेकिन ये हायर लो लोअर हाई क्या है, तो सिंपल सी बात है कि आपका कोई भी ट्रेंड है, मान लेते कि वो क्या है कि रजिस्टेंस का breakout करना चाहते हैं तो कैसे होगा, तो मान लेते कि ये इसका रजिस्टेंस है, तो उसका जो ट्रेंड होना चाहिए ये कैसा होना चाहिए, ये पहले एक लो बनाया, दूसरा लो जो पिछले लो से होगा वो कम होगा, तीसरा लो उससे भी कम होगा। अगर उसके बाद breakout हो जाता है, मतलब ये पिछला लो ब्रेक नहीं करता और ऐसे आगे कंटिन्यू करके वो breakout कर देता है, तो वो अच्छा breakout होता है मेरे हिसाब से। और ऐसे जो breakout होते हैं वो बहुत कम बार फेल होते हैं। सो अगर कोई ऐसा स्ट्रक्चर मिल जाता है कि वहाँ आपको एक रेजिस्टेंस मिल रहा है और वह जो लो है वो पिछले लो को ब्रेक नहीं कर पा रहा है, मतलब हायर लो बन रहे और breakout होता है, तो एक अच्छा breakout सेटअप आपको मिल सकता है। इसको हम चार्ट पे भी देखेंगे सो और बेटर आपको आइडिया आए। और वैसे ही होता है सपोर्ट का breakout. सपोर्ट के breakout में क्या चाहिए आपको, एक सपोर्ट होगा, बाद में क्या होगा कि एक ये सपोर्ट पे सपोर्ट लेगा, अपर जाएगा, नीचे जाएगा, पिछले हाई को ये ब्रेक नहीं करेगा, पिछले हाई को ये ब्रेक नहीं करेगा, और बाद में अगर ये नीचे की साइड breakout दे देता है तो एक अच्छा आपको नीचे की साइड breakout मिल सकता है। इसको हम बोलते हैं लोअर हाई, समझ गए। ये अगर सपोर्ट breakout पे मिल जाता है तो बहुत अच्छा होता है। अभी हम आ चुके हैं ग्लेनमार्क के चार्ट के ऊपर। तो आप देखो ये पहले है इधर एक रेंज breakout, मतलब एक कंसोलिडेट जोन। तो आप देख रहे हो एक बार अपर गया, नीचे गया, फिर से अपर गया, फिर से नीचे, फिर से अपर गया, नीचे आया, फिर से अपर, फिर से नीचे, और बाद में इसने इधर कर दिया breakout. तो ये एक अच्छा कंसोलिडेट breakout होता है। इसमें आपको क्या है कि स्टॉप लॉस कम मिलता है, टारगेट अच्छे सेट कर सकते हो। तो हो सके उतना आप क्या है कि एक कंसोलिडेट जोन होगा उसका breakout पे आप ट्राई करोगे उतना बेटर आपको रिजल्ट मिलेगा। बाद में देखो एक अपसाइड चला गया। और देखो जो रिटेल इन्वेस्टर है जिसको क्या है कि नॉलेज नहीं है इतना ज़्यादा, वो कहाँ एंटर हो गए, यहाँ।
समझ गए कि कोई इसको लग रहा है कि नई न्यूज़ आ रही है, बहुत पॉजिटिव न्यूज़ है, तो वो क्या करेंगे, बाय करेंगे। और जैसे ही बाय करते हैं उसके थोड़े टाइम बाद वो गिर जाता है, क्योंकि वहाँ प्रॉफिट बुकिंग स्टार्ट हो जाती है। आगे क्या है कि जिसने भी बाय किया होगा उसको यहाँ बेस्ट प्राइस मिल रही है तो वो क्यों प्रॉफिट बुकिंग नहीं करेगा, समझ गए। सो इसीलिए क्या है कि हायर जो मूव होता है, जो हम आगे भी बोल चुके हैं, पैराबोलिक जो मूव होता है उसमें आपको कभी भी एंटर होना नहीं है। और इसका सेकंड पार्ट भी आने वाला है जिसमें हम देखेंगे कौन सी कैंडल अच्छी breakout वाली कैंडल है और किसको Avoid करना है। मतलब कैंडल भी आपको जो breakout वाली कैंडल है वो भी देखनी होती है कि कौन सी कैंडल अच्छी है, कौन सी कैंडल हम नहीं लेके जाएंगे। सो अगर वो पार्ट आपको चाहिए तो इस video पे आपको अच्छी खासी लाइक करनी है, शेयर करना है, कमेंट करना है, तभी तो हमको पता चलेगा कि नहीं आपको ये टॉपिक में इंटरेस्ट है और हम ऐसे video और आगे लेके आएंगे। सो प्लीज़ यार, अभी तक आपने इस video को लाइक नहीं किया तो लाइक कमेंट कर दीजिए, अगर सब्सक्राइब नहीं किया हमारे चैनल को तो सब्सक्राइब कर लीजिए। तो ये हो गई बात हमारे एक नॉर्मल कंसोलिडेट जोन breakout की बात। अभी जो हमने हायर लो लोअर हाई की बात की थी उसकी बात कर लेते हैं। तो देखिए ये पीएल का चार्ट है, आप देखिए यहाँ ये रेजिस्टेंस लिया पहली बार, दूसरी बार रेजिस्टेंस लिया, तीसरी बार इधर रेजिस्टेंस लिया, और जब आप नीचे देखते हो तो ये पहला इसका लास्ट लो था, उसके अबर इसका लो, इसके पास दूसरा लो, उसके बाद यहाँ लो। तो मतलब क्या हुआ कि जो ये अपना पिछला लो है वो ब्रेक नहीं किया है, मतलब इसके नीचे अच्छे से क्लोजिंग नहीं दी। हाँ एक बार इधर ये क्या है कि इसके पास चला गया था, लेकिन फिर से क्या है हो गया, बाइंग एक्टिव हुई और अपर चला गया, समझ गए। बाद में आगे जाके इसने इधर breakout दे दिया। देखो breakout वाली कैंडल भी अच्छी है, तो वो सब क्या है कि आपको देखना होता है। सो इसके बाद इसने breakout दिया, फिर से रिटेस्ट करने आए, नॉर्मली कभी-कभी होता है रिटेस्ट, और बाद में एक अच्छा सा मूव देखने को मिला। तो ये होता है हायर लो लोअर हाई, मतलब जो पिछला लो था वो उसके नीचे क्लोजिंग नहीं करेगा, मतलब इसके पास भी अगर जाएगा तो वहां से बाइंग एक्टिव हो जाएगी, समझ गए। सो ये आपको देखना है लोअर हाई हायर लो। अगर ऐसे सिचुएशन मिल जाते हैं कोई भी स्टॉक में और उसके बाद इसका breakout होता है तो वो भी एक अच्छी सिचुएशन होती है जहां से आप क्या है कि breakout पे एंट्री ले सकते हो। अभी इसके बाद हम बात कर लेते हैं कि अगर कोई स्टॉक 52 वीक हाई पे है और वहां अगर उसका breakout होता है तो कैसे देखना है, क्योंकि बहुत सारे ऐसे लोग होते हैं जो 52 वीक हाई पे एंट्री लेते हैं, समझ गए, उसके breakout पे एंट्री लेते हैं। तो आप देखिए ये स्टॉक है आरती ड्रग्स, अभी ये वन वीक का चार्ट है, तो ये देखिए कितने टाइम से ये क्या है कि एक रेंज में ही फंसा हुआ था, मतलब एक इसको मल्टी ईयर breakout बोलते। तो एक बार ऊपर गया नीचे गया, ऊपर गया नीचे गया, ऊपर गया नीचे गया, मतलब जो ये 430 का लेवल था, 420 या 30 जो भी बोलो, उसके आसपास का जो लेवल था वो वहाँ से क्या कर रहा था, सपोर्ट ले रहा था। तो अभी ये क्या हुआ, ऑल टाइम हाई है इसका। तो अभी ये ऑल टाइम हाई इसने ब्रेकआउट करके देखो कितना अच्छा मूव दे दिया। तो जब ऑल टाइम हाई ब्रेकआउट करता है तो वहाँ दो चीज़ देखनी होती है कि जो ऑल टाइम हाई है उसके पहले कंसोलिडेट हो जाना चाहिए, बाद में वो अगर ब्रेकआउट करता है तब आप ले सकते हो, या तो क्या होना चाहिए ऑल टाइम हाई या 52 वीक हाई जो भी है वो ब्रेकआउट हो जाने के बाद थोड़ा कंसोलिडेट करे और उसके बाद वो ब्रेकआउट देता है तब आप उसमें बाय कर सकते हो। उसमें आपका स्टॉप लॉस भी थोड़ा छोटा हो जाएगा और आपको क्या है कि अच्छे टारगेट देखने को मिल सकते हैं। तो मैं इसको क्या है कि वन वीक पे एक बार शिफ्ट कर देता हूँ, सो आपको आइडिया है। तो देखो एक बार क्या किया, इधर रजिस्टेंस जो ऑल टाइम हाई था वहीं से ये थोड़ा नीचे आया, फिर से इसने इधर ब्रेकआउट कर दिया। अभी ब्रेकआउट करने के बाद देखो ये कितने दिन ये क्या है कि एक रेंज में फंसा रहा, बाद में नीचे गया और फिर इसने ये हाई ब्रेक किया और बाद में एक अच्छा सा ट्रेंड देखने को मिला आपको, समझ गए। तो जो 52 वीक हाई है, ऑल टाइम हाई है, उसका ब्रेकआउट जब आप लेके जाओ तो वहां देखो उसके आगे कोई कंसोलिडेट हो जाना चाहिए, या तो क्या कीजिए ये वो ब्रेकआउट होता है उसके बाद एक कंसोलिडेट होगा, उसके बाद अगर ये क्या है कि फिर से उसको ब्रेकआउट करके आगे निकलता है तब आप उसमें एंट्री ले सकते हो। तो ये हो गया आपका all time high breakout, support resistance breakout and range breakout. अभी हम इसके आगे का जो पॉइंट है वो देख लेते हैं। अभी इसके बाद का जो हमारा पॉइंट है वो है ट्रेड विथ ट्रेंड। बहुत सारे लोग को आपको बोलते हुए सुना होगा कि ट्रेंड के साथ एंट्री लो, ट्रेंड के साथ एंट्री लो। सो ये होता क्या है, सिंपल सी बात है, अगर कोई भी चीज़ अप ट्रेंड में ऑलरेडी है तो आपको उसको अप ट्रेंड में ब्रेकआउट का वेट करना है। अगर कोई चीज़ डाउन ट्रेंड में है तो आपको उसको डाउन ट्रेंड में ब्रेकआउट का वेट करना है। नॉर्मली लोग क्या करते हैं, अगर अप ट्रेंड है और उसको क्या है कि नॉर्मल रेंज मिल जाती है और वो डाउन साइड अगर ब्रेकआउट दे देता है वो तो डाउन साइड के लिए चले जाते हैं। नॉर्मली ऐसा होता है, लेकिन आपको उसमें थोड़ा और ज़्यादा कंफर्मेशन वगैरह लेना होता है। सिंपल सा ऐसा नहीं होता कि वो एक अप ट्रेंड में है, बाद में एक रेंज हो गए और डाउन साइड ब्रेकआउट दे दिया तो मैं लेके चला जाऊँ। और दूसरी बात, जो मेन रीज़न होता है फेक ब्रेकआउट का मेरे हिसाब से, वो क्या होता है कि बहुत बार आपने ऐसा देख लिया होगा कि ब्रेकआउट फेल हो जा रहा है। क्यों हो जा रहा है? तो सिंपल सी बात है, उसका मान लेते हैं कि कोई आप वन डे पे एंट्री लेना चाहते हो अपसाइड, तो उसका वन वीक का जो ट्रेंड होता है वो डाउन ट्रेंड होता है, और आप ले रहे हो वन डे पे ब्रेकआउट अपर की साइड, मतलब बाई साइड, समझ गए। तो वीकली ट्रेंड उसका डाउन ट्रेंड है और आप बाई साइड वन डे पे जा रहे हो तो उसका क्या होता है, सिंपल सी बात है कि वो फेक ब्रेकआउट चांसेस थोड़े इंक्रीज हो जाते हैं मेरी ओर से, समझ गए। क्योंकि वन वीक का ट्रेंड डाउन ट्रेंड हो तो कभी ना कभी आगे जाके उसको कोई ना कोई रेजिस्टेंस फेस करना ही पड़ेगा।
समझ गया? हो सकता है वो रजिस्टेंस आपके जहां एंट्री है उसके थोड़ा ही आगे हो। सो बेटर यही रहेगा कि जो मेन ट्रेंड है उसमें ही हम एंट्री ले। अगर मेन ट्रेंड डाउन ट्रेंड है तो हम डाउन साइड ही एंट्री लेंगे, अगर मेन ट्रेंड अप ट्रेंड है तो हम उसके अप ट्रेंड के साथ एंट्री लेंगे। समझ गए? सो ये होता है ट्रेंड के साथ एंट्री लेना। एक बार मैं आपको चार्ट पे भी बता देता हूँ, सो और बेटर आपको आइडिया आए। तो ये निफ्टी फिफ्टी का वन आवर्स का चार्ट है, तो आपको इसमें मेन ट्रेंड देख लो, इधर से ये अप ट्रेंड में ही है। समझ गए? तो इधर देखो पहली रेंज बनी आपको, इधर क्या हुआ, नीचे गया, अपर गया, नीचे गया, अपर गया, तो एक रेंज बन गई। तो इसका breakout हुआ तो आपको एक अच्छे से अपसाइड टारगेट मिले। फिर से एक रेंज बनी, अपर गया, नीचे गया, अपर गया, नीचे गया, मतलब एक रेंज में फंसा हुआ है ये स्टॉक है, मतलब स्टॉक मतलब इंडाइसिस है। तो बाद में देखो इधर एक breakout हो गया, breakout नीचे की साइड हुआ है और बाद में ये फिर से अपसाइड निकल गया। अभी क्यों ऐसा हुआ? तो जो इसका मेन ट्रेंड था वो अप ट्रेंड था और आप लेके जा रहे उसको डाउन ट्रेंड। समझ गए? जो पहली बार डाउन ट्रेंड देता है उसमें थोड़ा रिस्क होता है। अगर आपको इसमें प्रॉपर डाउन ट्रेंड आप मान सकते हो तो एक बार उसको डाउन ट्रेंड कंफर्म करने दीजिए। अगर आपको पता होगा कि कैसे वो डाउन ट्रेंड कंफर्म करता है तो बेटर चीज़ है, नहीं पता तो आगे आने वाले video में हम बता देंगे कि कैसे हम ट्रेंड को पहचाने कि वो शिफ्ट हो चुका है डाउन ट्रेंड या अप ट्रेंड में। समझ गए? सो इधर क्या हो गया, फिर से ये अप ट्रेंड चला गया। क्यों? मेन रीज़न वही था कि इसका मेन ट्रेंड अप ट्रेंड था, लेकिन ये डाउन साइड breakout दे दिया और FALSE BREAKOUT हो गया। सो, इसीलिए हम बोलते हैं कि ट्रेंड के साथ एंट्री लीजिए हमेशा। अगर इधर एंट्री नहीं लेते आपको तो क्या होता, कोई दिक्कत नहीं थी, आपको ऑलरेडी क्या है कि आगे एंट्री मिल चुकी है और ऐसे थोड़ी ना है कि हम क्या है कि एंट्री लेनी ही लेनी है। समझ गए? सो जब आपको अपॉर्चुनिटी मिले तब आप एंट्री लीजिए कोई भी स्टॉक में। अभी इसके बाद का जो हमारा पॉइंट है वो क्या है कि wait for breakout candle close. अभी इसका सिंपल मीनिंग है, जो भी breakout कैंडल है उसको एटलीस्ट क्लोज तो होने दो। ऐसा थोड़ी ना है कि वो उसके ऊपर निकल गया तो मैं बाय कर लूँ सीधा। समझ गए? बहुत सारे ऐसे लोग होते हैं उसको लग रहा है कि ये इसका रजिस्टेंस है, दो बार इसने इधर रजिस्टेंस लिया है तो ये इसके ऊपर जैसे ही जाएगा मैं बाय कर लूँगा। ऐसे नहीं होता, एटलीस्ट उसको वहाँ क्लोज तो करने दो, उसके ऊपर क्लोज तो करने दो। आप सीधा ही डायरेक्ट उसके ऊपर जाता है बाय कर ले तो, तो ऐसा नहीं होता। उसके ऊपर अगर क्लोज करेगा तभी तो हम मानेंगे कि नहीं चलो इसमें बाइंग हुई है। समझ गए? तो उसको ऊपर क्लोज करने दो वो रेजिस्टेंस लाइन के ऊपर या सपोर्ट लाइन के नीचे, तभी हम मानेंगे कि ये इसका प्रॉपर breakout हो सकता है। सिंपल सी बात है, क्योंकि बहुत टाइम ऐसा होता है कि वो उसके ऊपर भी चला जाता है, बहुत ऊपर चला जाता है, ये इसके ऊपर चला गया लेकिन बाद में एंड ऑफ द डे वो फिर से नीचे आ जाता है और वहीं के वहीं मतलब वो जो रेंज में था वहीं के वहीं आके क्लोज कर देता है। सो जो हमारा आखिरी पॉइंट था वो था wait for breakout candle close. अगर वो सपोर्ट के नीचे प्रॉपर क्लोज करता है तभी हम सेलिंग के लिए जाएंगे, अगर रेजिस्टेंस के ऊपर प्रॉपर क्लोज कर देता है तभी हम बाइंग के लिए जाएंगे। सो दोस्तों अगर ये video आपको कहीं से भी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ यार लाइक कमेंट एंड सब्सक्राइब कर दीजिएगा। अगर आपको इसका दूसरा पार्ट चाहिए जो कैंडल कैसे क्लोज होगी उसको हम क्या है कि प्रॉपर breakout मानेंगे, अगर वो video चाहिए तो प्लीज़ यार लाइक कमेंट कर दो, हमें पता चलना चाहिए कि आपको इसमें इंटरेस्ट है। अगर ऐसा कुछ हो जाता है तब हम इसका दूसरा पार्ट लाएंगे जिसमें आपको बताएंगे कौन सी कैंडल प्रॉपर breakout वाली हम मानेंगे, कौन सी कैंडल हम प्रॉपर breakout वाली नहीं मानेंगे। सो प्लीज़ यार लाइक कमेंट एंड सब्सक्राइब कर देना। चलिए मिलते हैं अपने नेक्स्ट video में, तब तक के लिए टाटा गुड बाय, जय हिंद।